अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम Class 8 Math की Exercise 3.5 को कंप्लीट सॉल्व करेंगे। तो आप वीडियो को आखिर तक देखें ताकि आपको कंप्लीट एक्सरसाइज की समझ आ सके। तो इस एक्सरसाइज में हमने surface area and volume of hemisphere find करना है। हेमिस्फेयर क्या होता है? Half of sphere is called hemisphere. Sphere का हाफ क्या कहलाता है? हेमिस्फेयर। पिछली एक्सरसाइज में हमने स्फेयर को पढ़ा था, इसमें हमने हेमिस्फेयर को पढ़ना है। It is formed when a sphere is cut exactly at the centre along its diameter. तो हेमिस्फेयर को हम कैसे बना सकते हैं? जब हम स्फेयर को इसके हाफ से कट कर दें, ठीक है, तो हेमिस्फेयर बन जाएगा। Finding the surface area and volume of a hemisphere. Hemisphere का हमने सरफेस एरिया और वॉल्यूम का फार्मूला पढ़ना है। Surface area of a hemisphere, hemisphere का सरफेस एरिया कैसे आएगा? सरफेस एरिया ऑफ स्फेयर को हम जब मल्टीप्लाई कर देंगे वन ओवर टू से, ठीक है। सरफेस एरिया ऑफ स्फेयर क्या है? Four pi are square. अगर इसको वन ओवर टू से मल्टीप्लाई कर दें तो ये आएगा टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है। टू पाई आर स्क्वायर में अगर एरिया ऑफ बेस, ये जो ऊपर ढक्कन है इसके ऊपर, अगर ये जो स्फेयर है इसको हाफ से कट कर दें, ठीक है, इसके ऊपर जो ढक्कन आएगा, पेज आएगा, अंदर से तो खाली है ना ये हेमिस्फेयर, इसके ऊपर जो पेज हम रख देंगे उसका जो एरिया होगा उसका क्या एरिया है? पाई आर स्क्वायर। तो ये टू पाई आर स्क्वायर में अगर पाई आर स्क्वायर ऐड कर दें तो ये आएगा थ्री पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो ये हेमिस्फेयर का सरफेस एरिया आ जाएगा थ्री पाई आर स्क्वायर, ये आपने याद रखना है। ये जो इसके ऊपर बेस बन रही है ये वाली ब्लू कलर की, इसका जो एरिया है वो क्या है? पाई आर स्क्वायर। और ये जो कर्व्ड सरफेस है इसका क्या एरिया है? टू पाई आर स्क्वायर। तो इन दोनों को ऐड कर देंगे तो ये आएगा थ्री पाई आर स्क्वायर, ठीक है। इसके बाद वॉल्यूम ऑफ अ हेमिस्फेयर, अगर स्फेयर के वॉल्यूम को वन ओवर टू से मल्टीप्लाई कर दें तो ये हेमिस्फेयर का वॉल्यूम आ जाएगा। ये देखें one over two of sphere, one over two multiply, ये स्फीयर का वॉल्यूम था four over three pi r cube, तो इसको उसने वन ओवर टू से मल्टीप्लाई कर दिया, टू और फोर कैंसिल हो गए, दो एक दो, दो दो चार, ये आ गया two over three pi r cube. तो ये इसका वॉल्यूम आ गया हेमिस्फेयर का two over three pi r cube, ठीक है। जब वॉल्यूम हमने फाइंड करना है तो ये फार्मूला इस्तेमाल करना है, जब सरफेस एरिया फाइंड करना है तो ये थ्री पाई आर स्क्वायर का फार्मूला यूज करना है। अब हम क्वेश्चन वन को सॉल्व करते हैं। Calculate the surface area of a solid hemisphere of radius ten centimetre. तो इसका हमने सरफेस एरिया फाइंड करना है। रेडियस दिया हुआ है 10 centimetre. Question number 1, surface area of hemisphere. 3 pi r square, 3 multiply pi की वैल्यू लिख देंगे 22 डिवाइड 7, रेडियस की वैल्यू क्या है 10 सेंटीमीटर, इसका स्क्वायर 3 को 22 से मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री टू ज़ार सिक्स, थ्री टू ज़ार सिक्स, सिक्सटी सिक्स ओवर सेवन, ये 10 का स्क्वायर है तो 10 को दो दफ़ा मल्टीप्लाई कर देंगे, 10 को 10 से मल्टीप्लाई किया ये आ गया 100, 66 मल्टीप्लाई 100 ये आ गया 6600, डिवाइड कर देंगे 7 पे, ये आ गया 942 डेसिमल एट फाइव। ये देखें 5 से अगला नंबर क्या है 7, 7 चूँकि 5 से ग्रेटर है इसलिए ये जो 5 है इसमें 1 ऐड कर देंगे, ये आएगा 86 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये हेमिस्फेयर का सरफेस एरिया आ गया, यही हमने फाइंड करना था। तो ये क्वेश्चन नंबर 1 कंप्लीट हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व करेंगे। The surface area of a solid hemispherical object is 150.86 feet square. तो जो हेमिस्फेरिकल ऑब्जेक्ट है उसका सरफेस एरिया दिया हुआ है 150.86 feet square. What is the diameter of the hemisphere? तो हमने हेमिस्फेयर का डायामीटर फाइंड करना है। डायामीटर क्या होता है? ये जो लाइन गुजरती है ना सेंटर से यहाँ तक, यानी कि रेडियस का दुगना क्या होता है diameter. Question number 2, surface area of hemisphere. Surface area of hemisphere formula लिखेंगे 3 पाई आर स्क्वायर। तो हेमिस्फेयर का सरफेस एरिया क्या है 150.86, 150.86 Three pi r square, three pi की वैल्यू लिख देंगे, कितनी है बाईस डिवाइड सात, ये पाई की वैल्यू आ गई। रेडियस हमने फाइंड करना है, इसको एज इट इज लिख लेंगे r square one fifty decimal eight six, ये तीन को बाईस से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये आएगा सिक्सटी सिक्स, ये डिवाइड में सेवन आ गया, मल्टीप्लाई आर स्क्वेयर। अब ये देखें ये सेवन इधर डिवाइड हो रहा है, दूसरी साइड पे जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, और ये सिक्सटी सिक्स इधर मल्टीप्लाई है तो इधर आके डिवाइड हो गया, इधर बच गया आर स्क्वेयर। One fifty decimal eight six को सेवन से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये आ गया one zero five six decimal zero two over sixty six equal r square. इसको सिक्सटी सिक्स पे डिवाइड कर देंगे, ये आएगा sixteen decimal zero zero zero, तो ये सिक्सटीन ही आएगा। अब हमने आर फाइंड करना है तो दोनों तरफ का स्क्वायर रूट लेंगे, ये स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो गया, ये आ गया रेडियस सिक्सटीन का स्क्वायर रूट, ये आ गया फोर, ये फिट स्क्वायर में था तो ये फिट आएगा, फोर फिट इसका रेडियस है। तो हमने क्या फाइंड करना है, डायामीटर। डायामीटर किसके इक्वल होता है, टू आर। रेडियस कितना है, फोर फिट, तो रेडियस की जगह पे फोर आ गया, टू फोर ज़ा एट, एट फिट, तो डायामीटर इसका आ गया एट फिट। तो यही हमने फाइंड करना था। तो ये क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट हो गया। अब हमने क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करना है। The surface area of a solid hemispherical object is one thousand three hundred fifty six decimal four eight centimetre square. तो ये भी क्वेश्चन नंबर टू जैसा है। हेमिस्फेरिकल ऑब्जेक्ट का सरफेस एरिया दिया हुआ है one thousand three hundred fifty six decimal four eight centimetre square. What is the diameter of the hemisphere? तो हमने इसमें भी डायामीटर फाइंड करना है हेमिस्फेयर का। टेक पाई, पाई की वैल्यू हमने इसमें थ्री डेसिमल वन फोर लिखनी है, बाईस डिवाइड सात नहीं लिखनी, ठीक है, ये लिखनी है। Question number three, surface area of hemisphere.
Surface area of hemisphere लिखते हैं तीन pi r square, three pi r square. Surface area of hemisphere क्या दिया हुआ है? One thousand three hundred fifty six decimal four eight. Three pi की वैल्यू उसने दी हुई है थ्री डेसिमल वन फोर। तो इसमें हमने रेडियस फाइंड करना है, तो इसमें रेडियस की वैल्यू नहीं दी हुई तो इसको एज लिख देंगे। थ्री डेसिमल वन फोर को थ्री से मल्टीप्लाई कर लेंगे, three point one four multiply three, ये आ गया nine decimal four two multiply r square, one three five six decimal four eight. अब ये देखें नाइन डेसिमल फोर टू इधर मल्टीप्लाई है, इधर आके डिवाइड हो गया, one three five six decimal four eight, ये नाइन पॉइंट फोर टू इधर आके डिवाइड हो गया, इधर आ गया r square, one thousand three hundred fifty six point four eight divide nine point four two, ये आ गया वन हंड्रेड फोर्टी फोर इसको डिवाइड करने से। अब दोनों तरफ का स्क्वायर रूट लेंगे, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल, ये आ गया आर। वन हंड्रेड फोर्टी फोर का स्क्वायर रूट लेंगे, ये आएगा बारह सेंटीमीटर। अब हमने इसका डायामीटर फाइंड करना है। डायामीटर क्या है? टू आर. रेडियस कितना है? बारह सेंटीमीटर। बारह को दो से मल्टीप्लाई किया, ये आ गया चौबीस सेंटीमीटर। ठीक है, तो यही हमने फाइंड करना था। तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व करेंगे। What is the total surface area of a solid hemispherical object of radius two centimetre. तो हमने टोटल सरफेस एरिया फाइंड करना है सॉलिड हेमिस्फेरिकल ऑब्जेक्ट का। रेडियस दिया हुआ है two centimetre. Considering pi approximately equal है बाईस डिवाइड सात, पाई की वैल्यू ये लेनी है बाईस डिवाइड सात। ठीक है, तो टोटल सरफेस एरिया फाइंड करते हैं हेमिस्फेरिकल ऑब्जेक्ट का। क्वेश्चन नंबर फोर, रेडियस दिया हुआ है two centimetre, surface area of hemisphere सरफेस एरिया लिखते हैं थ्री पाई आर स्क्वायर, ये इसका फार्मूला है। इसमें वैल्यू लिखेंगे थ्री, ये पाई की वैल्यू लिख देंगे बाईस डिवाइड सात, रेडियस है टू सेंटीमीटर, टू का स्क्वायर, तीन को बाईस से मल्टीप्लाई करेंगे, तीन दो छः, तीन दो छः, सिक्सटी सिक्स ओवर सेवन, टू का स्क्वायर, टू को टू से मल्टीप्लाई किया ये आ गया फोर, सिक्सटी सिक्स को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्सटी सिक्स मल्टीप्लाई फोर, ये आ गया two sixty four over seven, इसको सेवन पे डिवाइड कर देंगे, ये आएगा thirty seven decimal seven one centimetre square. तो ये हेमिस्फेयर का हमने सरफेस एरिया फाइंड कर लिया। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हो गया। बुक में इसका आंसर रॉन्ग है, ठीक है। अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव सॉल्व करेंगे। A hemisphere has a curved surface of 175 centimeter square, find its radius. Hemisphere की कर्व्ड सरफेस का एरिया दिया हुआ है 175 सेंटीमीटर स्क्वायर, फाइंड इट्स रेडियस। तो हमने इसका रेडियस फाइंड करना है। कर्व्ड सरफेस क्या होती है ये देखें, ये जो गोल है यहाँ से यहाँ तक ये वाली, ठीक है, ये ऊपर वाली सरफेस इसमें नहीं आनी, ठीक है, ये तो सर्कुलर सरफेस है ना, ये देखें ऊपर वाली, इसमें सिर्फ ये आनी है कर्व्ड सरफेस, ठीक है। इसका एरिया उसने दिया हुआ है 175 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो हमने इसका रेडियस फाइंड करना है। तो इसका सरफेस एरिया कैसे आएगा, ये स्फीयर का टोटल सरफेस एरिया क्या था, फोर पाई आर स्क्वायर, तो ये फोर पाई आर स्क्वायर को वन ओवर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टू पाई आर स्क्वायर आएगा। तो ये जो सरफेस है बाहर वाली कर्व्ड सरफेस, इसका सरफेस एरिया क्या आएगा, टू पाई आर स्क्वायर, ऊपर वाला इसमें ऐड नहीं करना, ठीक है। तो ये आएगी two pi r square. Question number five, surface area of curved surface of hemisphere, तो ये आएगा टू पाई आर स्क्वायर। तो ये देखें ये स्फीयर है, इसका टोटल सरफेस एरिया कितना था, फोर पाई आर स्क्वायर। इसको अगर हाफ कर दें, ठीक है, ये बाहर वाला सरफेस एरिया कितना आ जाएगा, तो इसको अगर टू पे डिवाइड करेंगे तो ये आएगा टू टू ज़ार फोर, टू पाई आर स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। तो ये टू पाई आर स्क्वायर हमने इसका फार्मूला लिख दिया।
टू पाई की वैल्यू लिखेंगे बाईस डिवाइड सात, ये पाई की वैल्यू आ गई। अब आर स्क्वायर यानी कि रेडियस, रेडियस हमने फाइंड करना है। Surface area of curved surface of hemisphere क्या था? 175 सेंटीमीटर स्क्वायर, 175 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये आ गया 175, दो को 22 से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये आएगा 44 over 7 multiply R square. ये सेवन वन सेवेंटी फाइव से मल्टीप्लाई हो गया, ये 44 इधर आके डिवाइड हो गया, इधर बच गया R square. 175 multiply 7, ये आ गया 1225 डिवाइड 44 इक्वल आर स्क्वायर। इसको 44 पे डिवाइड कर देंगे, ये आएगा two seven decimal eight four equal R square. अब हम दोनों तरफ का स्क्वायर रूट लेंगे, square root two seven point eight four, ये आ गया five decimal two seven six, ठीक है, five decimal two seven six. Square से स्क्वायर रूट कैंसिल हो गया, ये आ गया radius five decimal two seven six centimetre, ठीक है। तो ये रेडियस हमने फाइंड करना था, ठीक है। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, radius equal five decimal two seven six centimetre. तो यही हमने फाइंड करना था। तो ये क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व करेंगे। Find the volume of a hemisphere whose diameter is. Diameter दिया हुआ है part A, part B, part C, तो इसमें डायामीटर दिए हुए हैं तो हमने वॉल्यूम फाइंड करना है। पार्ट ए सॉल्व करते हैं 14 सेंटीमीटर, तो डायामीटर क्या दिया हुआ है 14 सेंटीमीटर, तो हमने वॉल्यूम फाइंड करना है हेमिस्फीयर का। Volume of a hemisphere, volume का फार्मूला दिया हुआ है two over three pi r cube, two over three pi r cube इसका वॉल्यूम का फार्मूला है। Question number six, diameter, diameter of hemisphere, diameter को हम डी से लिखते हैं, डी ये कितना है 14 सेंटीमीटर। तो हमने रेडियस फाइंड करना है, radius of hemisphere, रेडियस क्या होगा? रेडियस आर इक्वल होगा डी ओवर टू, डायामीटर को टू पे डिवाइड करेंगे तो ये रेडियस आ जाएगा फोर्टीन डिवाइड टू, ये आएगा सेवन सेंटीमीटर। ठीक है, अब हमने वॉल्यूम फाइंड करना है। Volume of hemisphere, two over three pi r cube, तो ये वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर आ गया two over three pi r cube. Pi की वैल्यू लिख देंगे बाईस डिवाइड सात, ये पाई की वैल्यू आ गई बाईस डिवाइड सात। रेडियस हमने फाइंड कर लिया है सेवन सेंटीमीटर, तो यहाँ पे सेवन आ जाएगा, सेवन का क्यूब, दो और बाईस को मल्टीप्लाई कर देंगे ये आएगा फोर्टी फोर, तीन और सात को मल्टीप्लाई किया ये आ गया इक्कीस, सात का क्यूब, सात को तीन दफ़ा मल्टीप्लाई कर लें या सात का क्यूब ले लें, ये एक्स क्यूब है ना, ये देखें ये क्यूब का बटन दबाएं, सात का क्यूब आ जाएगा, ये थ्री फोर्टी थ्री आ जाएगा। थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री को फोर्टी फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये आ गया फिफ्टीन थाउजेंड नाइन्टी टू, डिवाइड कर देंगे इक्कीस पे, ये आ गया seven hundred eighteen decimal six six centimetre cube, ये इसका वॉल्यूम आ गया। तो यही हमने फाइंड करना था, तो ये पार्ट वन कंप्लीट हो गया। Question number six part two, इक्कीस सेंटीमीटर, ये डायामीटर दिया हुआ है इक्कीस सेंटीमीटर, हमने इसका वॉल्यूम फाइंड करना है। डायामीटर ऑफ हेमिस्फीयर, डायामीटर है इक्कीस सेंटीमीटर, रेडियस फाइंड करेंगे, radius of hemisphere, radius R D over two, इक्कीस को दो पे डिवाइड करेंगे, इक्कीस को दो पे डिवाइड किया, ये आ गया दस डेसिमल पाँच सेंटीमीटर। ठीक है, अब हमने वॉल्यूम फाइंड करना है, वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर, Two over three pi r cube, two over three pi की वैल्यू लिखेंगे बाईस डिवाइड सात, ये पाई की वैल्यू आ गई। आर रेडियस दस डेसिमल पाँच, इसका क्यूब, दो को बाईस से मल्टीप्लाई किया, ये आ गया फोर्टी फोर, तीन को सात से मल्टीप्लाई किया इक्कीस आ गया। दस डेसिमल पाँच इसका क्यूब है, तो दस डेसिमल पाँच को तीन दफ़ा मल्टीप्लाई कर लें या इसका क्यूब ले लें, ये इसका एक्सपोनेंट थ्री, ये आएगा one one five seven decimal six two five. इसको हम फोर्टी फोर से मल्टीप्लाई कर लेंगे, five zero nine three five decimal five divide इक्कीस, इक्कीस पे डिवाइड कर देंगे, ये आ गया two four two five decimal five centimetre cube. ये वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर आ गया, यही हमने फाइंड करना था, तो ये पार्ट टू कंप्लीट हो गया। Question number six part C, दस सेंटीमीटर डायामीटर दिया हुआ है दस centimetre, diameter of hemisphere D दस centimetre, radius of hemisphere, radius हमने फाइंड करना है डी ओवर टू, दस को दो पे डिवाइड करेंगे, ये आएगा पाँच सेंटीमीटर, ठीक है, ये आ गया रेडियस। वॉल्यूम फाइंड करेंगे, volume of hemisphere, volume of hemisphere ये आएगा two over three pi r cube, pi की वैल्यू लिखेंगे बाईस डिवाइड सात, रेडियस है फाइव सेंटीमीटर, फाइव का क्यूब, बाईस को दो से मल्टीप्लाई किया, ये आ गया फोर्टी फोर। तीन को सात से मल्टीप्लाई किया, इक्कीस आ गया। फाइव का क्यूब यानी कि फाइव को थ्री टाइम मल्टीप्लाई कर लेंगे या फाइव का क्यूब लेंगे, ये आएगा एक सौ पच्चीस। इसको हम फोर्टी फोर से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये आएगा फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड। इक्कीस पे डिवाइड कर देंगे, ये आ गया two hundred sixty one decimal nine zero centimetre cube. ठीक है, two hundred sixty one decimal nine zero centimetre cube. तो ये इसका वॉल्यूम आ गया। तो यही हमने फाइंड करना था। तो ये पार्ट सी कंप्लीट हो गया और इसी के साथ क्वेश्चन नंबर सिक्स भी कंप्लीट हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन सॉल्व करेंगे। A hemispherical bowl has a volume of 288 pi cubic centimeter. Find the diameter of the bowl. तो ये हेमिस्फेरिकल बाउल दिया हुआ है जिसका वॉल्यूम है 288 pi centimetre cube. Find the diameter of the bowl. तो हमने बाउल का डायामीटर फाइंड करना है। तो वॉल्यूम दिया हुआ है तो पहले इसका रेडियस फाइंड करेंगे, रेडियस को टू से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो डायामीटर आ जाएगा। Question number seven, volume of hemisphere two over three pi r cube. Volume क्या है हेमिस्फेयर का? Two hundred eighty eight pi two over three. Pi को एज इट इज लिख लेंगे, इसकी वैल्यू नहीं लिखेंगे। रेडियस हमने फाइंड करना है, ये भी एज इट इज आ गया आर क्यूब। ये थ्री इधर डिवाइड हो रहा है, दूसरी साइड पे जाके मल्टीप्लाई हो गया टू हंड्रेड एटी एट पाई। ये थ्री इधर डिवाइड हो रहा है, इधर आके मल्टीप्लाई हो गया। ये दो पाई इधर मल्टीप्लाई है, इधर आके टू पाई डिवाइड हो गया, इधर बच गया आर क्यूब। 288 को थ्री से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये आ गया 864 pi over two pi r cube. Pi से पाई कैंसिल हो गया, 264 को टू पे डिवाइड कर देंगे, ये आएगा 432 आर क्यूब। ये देखें ये आर क्यूब है, आर स्क्वायर होता तो हम इसका स्क्वायर रूट ले लेते। ये देखें आर स्क्वायर होता तो हम स्क्वायर रूट ले लेते, क्योंकि स्क्वायर रूट इक्वल होता है वन ओवर टू के। ये थ्री है ना इसका एक्सपोनेंट, तो थ्री को कैंसिल करने के लिए क्या करेंगे, आर क्यूब, ये थ्री को कैंसिल करने के लिए इसकी एक्सपोनेंट क्या आएगी, वन ओवर थ्री, फिर ये थ्री से थ्री कैंसिल होगा ना, तो ये वन ओवर थ्री किसके इक्वल होता है, क्यूब रूट के, ठीक है, ये one over three cube root. अगर यहाँ पे फोर हो तो ये यहाँ पे फोर आएगा, यहाँ आएगा वन ओवर फोर, तो ये क्यूब रूट लेंगे इसका दोनों तरफ का। तो क्यूब रूट लेने के लिए क्या करेंगे, शिफ्ट ये एक्स क्यूब है ना, इसको दबाएंगे तो ये क्यूब रूट आ जाएगा इसका, ठीक है। फोर हंड्रेड थर्टी टू का भी क्यूब रूट लेंगे, आर क्यूब का भी क्यूब रूट लेंगे। ये देखें शिफ्ट एक्स क्यूब, ये इसके ऊपर क्या है, क्यूब रूट, ठीक है। फोर थर्टी टू ये आएगा seven decimal five five nine, seven decimal five five nine. तो हमने डेसिमल के बाद टू डिजिट लिखने हैं, तो ये देखें फाइव के बाद नाइन है, नाइन चूँकि फाइव से ग्रेटर है इसलिए फाइव में वन ऐड कर देंगे, तो ये आएगा सेवन डेसिमल फाइव सिक्स है। तो ये सेंटीमीटर क्यूब था, तो रेडियस किस में आएगा, सेंटीमीटर में आएगा, तो ये आएगा आर, ठीक है। तो ये रेडियस आ गया इसका R equal seven decimal five six centimetre. तो ये इसका रेडियस आ गया। हमने क्या फाइंड करना है, diameter of the bowl, diameter find करेंगे। डायामीटर इक्वल है टू आर, रेडियस कितना है सेवन डेसिमल फाइव सिक्स, इसको टू से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये आएगा फिफ्टीन डेसिमल वन टू सेंटीमीटर। तो यही हमने फाइंड करना था। तो ये क्वेश्चन नंबर सेवन कंप्लीट हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर एट सॉल्व करेंगे। The solid shown in figure, ये जो सॉलिड फिगर दी हुई है consist of a cylinder and a hemisphere at the top. ये इतना इतना सिलेंडर दिया हुआ है, इसके टॉप पे क्या है, हेमिस्फीयर। फाइंड इट्स वॉल्यूम, ये जो टोटल फिगर है इसका हमने वॉल्यूम फाइंड करना है। ये फिगर देखें, ये टोटल लेंथ कितनी है, बीस सेंटीमीटर, ये इसका डायामीटर है फोर सेंटीमीटर, तो इसका रेडियस कितना होगा, टू सेंटीमीटर। तो ये ऊपर जो हेमिस्फीयर है इसका भी रेडियस टू सेंटीमीटर होगा। क्वेश्चन नंबर एट, ये सिलेंडर की फिगर दी हुई है, इसका डायामीटर कितना है, यहाँ से यहाँ तक डायामीटर है 4 सेंटीमीटर। इसके टॉप पे क्या है, हेमिस्फेयर, ये इसके टॉप पे हेमिस्फेयर है, ठीक है। तो ये देखें, ये टोटल लेंथ इसकी कितनी है, 20 सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक इसकी लेंथ है 20 सेंटीमीटर, ठीक है। अब ये देखें इसका रेडियस कितना है, 2 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर इसका रेडियस है। यहाँ से यहाँ तक भी 2 सेंटीमीटर होगा ना, हेमिस्फेयर का रेडियस है 2 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर, तो सिलेंडर का रेडियस भी 2 सेंटीमीटर होगा, ठीक है। अब ये देखें, ये 2 सेंटीमीटर यहाँ से यहाँ तक जो लेंथ है 2 सेंटीमीटर, तो इतनी इतनी लेंथ क्या होगी, 18 सेंटीमीटर। ये 2 सेंटीमीटर यहाँ से यहाँ तक 18 सेंटीमीटर होगी, ठीक है। ये आपने ध्यान से देख लेना है। तो सिलेंडर का रेडियस क्या होगा, 2 सेंटीमीटर। Radius of cylinder, cylinder का रेडियस क्या होगा, 2 सेंटीमीटर। सिलेंडर की हाइट क्या होगी, ये देखें यहाँ से यहाँ तक टोटल लेंथ क्या थी, 20 सेंटीमीटर, तो ये इतना रेडियस जो है, ये हेमिस्फीयर का रेडियस ये 2 सेंटीमीटर है, तो 20 में से 2 को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये 18 सेंटीमीटर आएगा ना। तो सिलेंडर की हाइट क्या होगी, 18 centimetre. Height of cylinder, height आएगी 18 सेंटीमीटर। वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर लिखेंगे pi r square h, pi r square h ये सिलेंडर का वॉल्यूम है, ठीक है। ये फार्मूला आपने याद रखना है, ठीक है। पाई की वैल्यू लिखेंगे 22 डिवाइड 7, ये वैल्यू लिख दी। रेडियस 2 सेंटीमीटर आ गया, 2 का स्क्वायर, हाइट आ गई 18 सेंटीमीटर, 22 डिवाइड 7, 2 का स्क्वायर 4 मल्टीप्लाई 18, 22 4 और 18 को मल्टीप्लाई कर लेंगे, 22 4 और 18 को मल्टीप्लाई कर लिया, ये आ गया 1584, डिवाइड कर देंगे 7 पे, ये आ गया two two six decimal two eight. Eight के बाद क्या है, फाइव, फाइव या फाइव से ग्रेटर हो तो पिछले नंबर में हमने वन ऐड करना होता है, तो ये आएगा two nine. Volume of cylinder क्या आएगा, सेंटीमीटर क्यूब। ये सिलेंडर का वॉल्यूम आ गया। यहाँ से यहाँ तक हमने वॉल्यूम फाइंड कर लिया। अब ये जो टॉप पे हेमिस्फेयर है इसका वॉल्यूम हमने फाइंड करना है। Now volume of hemisphere, hemisphere के वॉल्यूम का फार्मूला था two over three pi r cube, two over three pi की वैल्यू लिख लेंगे बाईस डिवाइड सात, पाई की वैल्यू लिख ली बाईस डिवाइड सात। रेडियस, हेमिस्फीयर का रेडियस देखें, ये देखें हेमिस्फीयर का रेडियस क्या है, टू सेंटीमीटर, टू सेंटीमीटर, ठीक है। ये टोटल डायामीटर इसका फोर था तो हाफ इसका टू होगा, तो ये टू सेंटीमीटर होगा इसका radius. Two cube, two over three बाईस डिवाइड सात, टू का क्यूब, दो को तीन दफ़ा मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आठ आएगा। दो बाईस और आठ को मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये आएगा थ्री फिफ्टी टू। तीन को सात से मल्टीप्लाई किया, ये आ गया इक्कीस। इसको डिवाइड करने से आ गया sixteen decimal seven six centimetre cube. ये हेमिस्फेयर का वॉल्यूम आ गया sixteen decimal seven six centimetre cube. अब हमने ये जो कंप्लीट फिगर है इसका टोटल वॉल्यूम फाइंड करना है। सिलेंडर का वॉल्यूम और हेमिस्फेयर का वॉल्यूम दोनों को ऐड कर लेंगे तो ये टोटल वॉल्यूम आ जाएगा। Total volume, volume of cylinder plus volume of hemisphere. Hemisphere का वॉल्यूम और सिलेंडर का वॉल्यूम ऐड कर देंगे तो ये टोटल वॉल्यूम आ जाएगा। सिलेंडर का वॉल्यूम क्या था, two two six point two nine, point two nine plus sixteen decimal seven six, इन दोनों को ऐड कर लेंगे, two two six point two nine plus one six decimal seven six, ये आ गया two hundred forty three decimal zero five centimetre cube. तो ये टोटल वॉल्यूम आ गया इसका। तो ये इसका दुरुस्त आंसर है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर एट कंप्लीट हो गया और इसी के साथ एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो गई। और अगर आपको इसमें कोई डाउट हो तो आप लाजमी कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। And thanks for watching this video. खुदा हाफिज़।